इसी प्रकार हम देखते हैं कि लेंस की अलग-अलग फोकस दूरी होती है। अलग-अलग परिस्थिति में लेंस अलग-अलग तरीके से कार्य करता है। और इसी प्रकार हमने देखा पहले भी कि वस्तु की दूरी यदि लेंस से अलग-अलग होगी तो उसमें प्रतिबिंब का निर्माण भी अलग-अलग स्थितियों में होता है, जिसकी प्रकृति भी डिफरेंट हो जाती है। और इसी आधार पर अब हम, अ, रैखिक आवर्धन की चर्चा करते हैं। मतलब प्रतिबिंब के आकार की तुलना वस्तु के आकार से की जाती है तो वो उस लेंस का होता है रैखिक आवर्धन। मतलब प्रतिबिंब वस्तु से कितना गुना बड़ा है, यही कंपैरिजन कहलाता है रैखिक आवर्धन यानी कि लीनियर मैग्निफिकेशन। इस लीनियर मैग्निफिकेशन को हम अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के स्मॉल लेटर एम से दर्शाते हैं। और ये रैखिक आवर्धन यानी लीनियर मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है, अ, रैखिक आवर्धन बराबर प्रतिबिंब का आकार या प्रतिबिंब की लंबाई बोल सकते हैं अपॉन वस्तु का आकार यानी कि वस्तु की लंबाई। और इसको सूत्र अनुसार देखें तो लिखा जाएगा m बराबर I upon O, size of image upon size of object. और इस रैखिक आवर्धन का कोई मात्रक नहीं होता क्योंकि ये सिर्फ कंपैरिजन है प्रतिबिंब का आकार और वस्तु के आकार का, इसलिए इसका कोई भी मात्रक नहीं होता। अब इस रैखिक आवर्धन को हम दोनों प्रकार के लेंसों के लिए ज्ञात करते हैं। जब हमने उत्तल लेंस के लिए लेंस का सूत्र ज्ञात किया था, वहाँ पर हमने एक समीकरण लिखा था। वो समीकरण था A B upon A dash B dash equal to O B upon O B dash. यदि हम चित्र से देखें तो ये किस किस का, अ, कंपैरिजन था, अ, प्रतिबिंब और, अ, वस्तु के साइज का, क्योंकि दो जो लंब थे वो वस्तु और प्रतिबिंब के साइज थे, मतलब लंबाई थी, और दूसरा इनकी प्रकाश केंद्र से दूरी। तो यहाँ पर यही है ए बी और ए डैश बी डैश। इस चित्र से अगर हम चिन्ह परिपाटी के साथ रखें तो ए बी क्या है, ए बी वस्तु का आकार है या वस्तु का साइज है, और ए डैश बी डैश क्या है, ये प्रतिबिंब का आकार या साइज है, और ओ बी ये, आ, वस्तु की दूरी है और ओ बी डैश ये प्रतिबिंब की दूरी है। तो चिन्ह परिपाटी के अनुसार लिखें तो ए बी बराबर हम लिखेंगे ओ, क्योंकि वस्तु जो है वो मुख्य अक्ष के ऊपर रखा गया है, जिसका प्रतिबिंब कहाँ बन रहा था, आ, प्रतिबिंब जो है वो, आ, मुख्य अक्ष के नीचे बन रहा है, तो ए डैश बी डैश बराबर लिखेंगे माइनस आई। वैसे ही ओ से लेकर बी तक की दूरी ये हो जाएगी माइनस यू, और ओ से लेकर बी डैश तक की दूरी ये हो जाएगी प्लस वी. इस मान को यदि इस फॉर्मूले में रखें तो ये माइनस माइनस साइड दोनों साइड से कैंसिल हो जाएंगे, तो हमें प्राप्त होगा m बराबर यानी कि रैखिक आवर्धन बराबर I upon O equal to V upon U.
वैसे ही यदि हम अवतल लेंस के लिए देखें तो जब हम अवतल लेंस के लिए लेंस का सूत्र ज्ञात किए थे तो कुछ इस टाइप का चित्र हमें मिला था और इस प्रकार का फॉर्मूला भी हमें मिला था A B upon A dash B dash equal to O B upon O B dash. अब यहाँ पर इन सब के मान को चिन्ह परिपाटी के अनुसार रखते हैं। ए बी क्या है? वस्तु का आकार है, जिसको हम लोग ओ लिखेंगे क्योंकि ये मुख्य अक्ष के ऊपर बना है। ए डैश बी डैश यहाँ पर आ, ये प्रतिबिंब का आकार है, ये साइज है, इसको हम लोग आई से दर्शाएँगे और इसे भी हम धनात्मक लिखेंगे क्योंकि ये भी मुख्य अक्ष के ऊपर ही बन रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो प्रतिबिंब है वो आभासी प्रतिबिंब है। साथ ही यहाँ देखिए ओ बी, ये वस्तु की दूरी है प्रकाश केंद्र से, इसको हम लोग लिखेंगे माइनस you और सेम साइड में ही प्रतिबिंब भी बन रहा है, इसलिए प्रतिबिंब की दूरी यानी ओ बी डैश इसको भी हम लिखेंगे माइनस we से। ये माइनस you और माइनस we cancel हो जाएगा, माइनस माइनस साइन, तो यहाँ पर हमको फॉर्मूला मिलेगा I upon O equal to V upon U और ये फॉर्मूला है रैखिक आवर्धन का। तो रैखिक आवर्धन का फॉर्मूला चाहे हम उत्तल लेंस के लिए देखें चाहे अवतल लेंस के लिए देखें, यहाँ पर सेम हमको मिल रहा है। ये है m बराबर I upon O equal to V upon U। जब हम अलग-अलग स्थितियां लेते हैं तो चिन्ह परिपाटी के अनुसार इसको सॉल्व करते हैं और मान को प्राप्त करते हैं। यदि हम प्रतिबिंब के बारे में बात करें, जब प्रतिबिंब आभासी बन रहा हो तो आभासी प्रतिबिंब कैसा बनता है? वो सदैव ही सीधा बनता है। मतलब वस्तु जिस मुख्य अक्ष के ऊपर रखी गई है तो आभासी प्रतिबिंब भी जो बन रहा होगा वो भी मुख्य अक्ष के ऊपर बन रहा होगा। उस कंडीशन में रैखिक आवर्धन हमेशा धनात्मक ही होगा। लेकिन जब प्रतिबिंब वास्तविक बन रहा होगा तो वास्तविक प्रतिबिंब उल्टा बनता है, मतलब वस्तु मुख्य अक्ष के ऊपर रखी गई होगी तो प्रतिबिंब मुख्य अक्ष के नीचे बनेगा। उस कंडीशन में यदि हम रैखिक आवर्धन का फॉर्मूला देखें तो वो m बराबर यहाँ पर एक माइनस साइन आ जाएगा, तो जो रैखिक आवर्धन होता है वो सदैव क्या हो जाएगा, ऋणात्मक होगा। मतलब आभासी प्रतिबिंब की स्थिति में धनात्मक होगा और वास्तविक प्रतिबिंब की स्थिति में ऋणात्मक होगा। यदि हम आगे देखें उत्तल लेंस के लिए, तो उत्तल लेंस का प्रतिबिंब कैसा बनता है? अब यदि हम किसी वस्तु को उत्तल लेंस के पास रखें, दूर रखें, दूर ले जाएं, तो इन सभी कंडीशन में प्रतिबिंब का जो आकार है वो अलग-अलग हो जाता है, उसकी प्रकृति भी अलग-अलग होती है। जब हम वस्तु को उत्तल लेंस से दूर रखते हैं यानी कि अनंत पे रखते हैं, उस कंडीशन में उस वस्तु का प्रतिबिंब वास्तविक बनता है, उल्टा बनता है और ये वस्तु से छोटा बनता है या बिंदु आकार का बनता है। लेकिन जैसे जैसे हम वस्तु को पास लाते जाते हैं, मतलब हम लेंस की ओर वस्तु को बढ़ाते जा रहे हैं, उस कंडीशन में प्रतिबिंब का आकार थोड़ा सा तो बढ़ जाता है, लेकिन तब भी, भी ये वस्तु से छोटा ही रहता है। लेकिन जब वस्तु 2F दूरी पर रखी जाती है तो वहाँ पर प्रतिबिंब का निर्माण वास्तविक होता है, उल्टा होता है, पर वस्तु के बराबर होता है। और जब वस्तु को बहुत ही समीप ले आते हैं, यानी कि फोकस और प्रकाश केंद्र के बीच में, उस कंडीशन में जब प्रतिबिंब बनेगा तो ये प्रतिबिंब आभासी बनता है और ये सीधा बनेगा और वस्तु से बड़ा बनता है। इस प्रकार उत्तल लेंस में वस्तु की विभिन्न स्थितियों में प्रतिबिंब बड़ा भी बनता है, छोटा भी बनता है, बराबर भी बनता है, सीधा भी बनता है, उल्टा भी बनता है, आभासी भी बनता है, वास्तविक भी बनता है। तो इस प्रकार उत्तल लेंस के लिए रैखिक आवर्धन का मान एक से अधिक भी होता है, एक से कम भी हो सकता है, एक के बराबर भी हो सकता है। ये मान धनात्मक भी हो सकता है, ये मान ऋणात्मक भी हो सकता है। लेकिन जब हम अवतल लेंस की बात करें तो अवतल लेंस में सदैव ही प्रतिबिंब आभासी ही बनता है और आभासी प्रतिबिंब सीधा बनेगा। पर अवतल लेंस के कंडीशन में जो आभासी प्रतिबिंब बन रहा है वो वस्तु से हमेशा छोटा ही बनेगा। इसलिए जब हम अवतल लेंस की बात करें तो यहाँ पर रैखिक आवर्धन सदैव धनात्मक होता है, जिसका मान एक से कम ही होता है। अब हम रैखिक आवर्धन का जो फॉर्मूला है उसके रूप को थोड़ा चेंज करते हैं। हम इसे वस्तु की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी और फोकस दूरी के आधार पर लिखने की कोशिश करते हैं, क्योंकि आंकिक प्रश्न में अलग-अलग रूपों के आधार पर हमको अलग-अलग फॉर्मूला लिखना पड़ता है। तो यदि हम रैखिक आवर्धन को वस्तु की दूरी, प्रकाशिक केंद्र यानी यू और लेंस की फोकस दूरी एफ के आधार पर लिखने की कोशिश करें तो लेंस के सूत्र के अनुसार हम जानते हैं one upon V minus one upon U equal to होता है वन अपॉन एफ। अब इस समीकरण के दोनों पक्षों को यदि हम u से गुणा करते हैं तो यहाँ पर हमें मिलेगा हमें u upon v minus one equal to U upon F. अब u upon v बराबर हो जाएगा, ये वन को हम लोग इक्वल टू के उस पार ले जाते हैं तो ये प्लस बन जाएगा one plus U upon F. यहाँ पर एलसीएम ले लेते हैं तो u upon we बराबर हो जाएगा, एलसीएम आएगा f, यहाँ ऊपर हो जाएगा u plus F। और रैखिक आवर्धन का फॉर्मूला v upon you होता है तो हम इसका व्युत्क्रम ले लेते हैं। V upon you बराबर होगा f upon U plus F, और ये v upon F ही रैखिक आवर्धन है, तो रैखिक आवर्धन m बराबर होगा f upon U plus F। ये था वस्तु की दूरी और फोकस दूरी के आधार पर।
अब इसी फॉर्मूले को हम v और f के आधार पर लिखने की कोशिश करें तो वहीं से शुरुआत करते हैं। हम लेंस का सूत्र लेंगे जिसमें one upon v minus one upon u equal to one upon f है। अब इन दोनों पक्षों को, इस समीकरण को हम v से गुणा कर देते हैं तो हमें मिलेगा v upon v minus v upon u equal to v upon f। यहाँ से v और v cancel हो जाएगा तो मिलेगा one minus v upon u equal to v upon f। और इसका पक्षांतर कर देते हैं तो ये हो जाएगा v upon u equal to one minus v upon f। अब यहाँ राइट हैंड साइड में एलसीएम ले लेते हैं तो हमें मिलेगा v upon u equal to f LCM में आएगा f minus v। यहाँ पर v upon u होता है रैखिक आवर्धन, जिसको हम दर्शाएंगे m से, तो m बराबर हो जाएगा f minus v upon f। और ये फॉर्मूला है रैखिक आवर्धन का, प्रतिबिंब की प्रकाश केंद्र से दूरी और उस लेंस की फोकस दूरी के टर्म्स में। अलग-अलग स्थितियों में इन फॉर्मूले का इस्तेमाल किया जाता है। अब हम बात करेंगे लेंस की क्षमता की, यानी कि power of lens. Actually lens काम क्या करता है? जब लेंस के अंदर से प्रकाश किरणें गुजरती हैं तो वो आ, उनके गुणों के आधार पर कभी मुख्य अक्ष के पास मोड़ देता है, कभी मुख्य अक्ष से दूर मोड़ता है। यदि वो उत्तल लेंस होगा तो मुख्य अक्ष के पास मोड़ेगा और यदि अवतल लेंस होगा तो मुख्य अक्ष से दूर मोड़ेगा, मतलब किरणें फैल जाएंगी। तो ये लेंस के गुण जिसके कारण वो प्रकाश की किरणों को मोड़ता है मुख्य अक्ष से पास या दूर, इसी को हम कहते हैं पावर ऑफ लेंस या लेंस की क्षमता। और ये भी हमको देखने को मिलता है जिस लेंस की फोकस दूरी अधिक है, इसका मतलब क्या है कि वो किरणों को ज़्यादा नहीं मोड़ पा रहा, वो किरणों को कम मोड़ रहा है, तब तो उसकी फोकस दूरी दूर में है। जिस लेंस की फोकस दूरी कम है, इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब वो किरणों को बहुत ज़्यादा मोड़ पा रहा है, बहुत ज़्यादा झुका पा रहा है, इसीलिए उसकी फोकस दूरी कम है। तो यूँ कहें कि लेंस के प्रकाश किरणों को मोड़ने की जो क्षमता है वो निर्भर करती है उसके फोकस दूरी पर। और ये हम कह सकते हैं कि जो लेंस की क्षमता होती है उसके फोकस दूरी के व्युत्क्रम अनुपाती है। जब फोकस दूरी अधिक थी तो वो कम मोड़ रहा था और जब फोकस दूरी कम थी तो प्रकाश किरणों को अधिक मोड़ रहा था। यानी कि हम कह सकते हैं लेंस की क्षमता उसकी फोकस दूरी के व्युत्क्रम अनुपाती होती है। और हम लिख सकते हैं लेंस की क्षमता बराबर एक बटे लेंस की फोकस दूरी।
लेंस की क्षमता यानी कि पावर ऑफ लेंस को हम P से दर्शाते हैं और उसकी फोकस दूरी को F। तो फॉर्मूला होता है P बराबर वन अपॉन एफ। और ये जो लेंस की क्षमता है इसको हम नापते हैं डायोप्टर में, यानी कि इसका एसआई मात्रक होता है डायोप्टर। यदि हम किसी लेंस की फोकस दूरी को मीटर में नाप रहे हैं, उस कंडीशन में हम लिखते हैं P बराबर वन अपॉन एफ, जहां F metre में हो। यदि फोकस दूरी एक मीटर हुई तो उस कंडीशन में इस लेंस की क्षमता एक डायोप्टर कहलाती है। लेकिन जनरली जो हम लेंस का इस्तेमाल करते हैं उसकी फोकस दूरी सेंटीमीटर में नापी जाती है। तो यदि ये फॉर्मूला सेंटीमीटर में हो तो लेंस की क्षमता का फॉर्मूला हो जाएगा P बराबर हंड्रेड अपॉन एफ, जहां F फिर किस में होगा, सेंटीमीटर में। और उस कंडीशन में जो लेंस की क्षमता होगी वो डायोप्टर में होगी। बस यहाँ फॉर्मूले का रूप बदल गया है। जब मीटर में होता है तो डायरेक्ट हम वन अपॉन एफ लिखते हैं, पर जब सेंटीमीटर में होता है तो हम हंड्रेड अपॉन एफ लिखते हैं। इसका मतलब जो लेंस की क्षमता है वो किस पर निर्भर कर रही है, फोकस दूरी पर। उत्तल लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है, यानी कि उत्तल लेंस की क्षमता भी धनात्मक होगी। अवतल लेंस की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है, यानी कि अवतल लेंस की क्षमता भी ऋणात्मक ही होगी। हम जानते हैं कि इन लेंसों की आवर्धन क्षमता ज़्यादा नहीं होती है और लेंसों की आवर्धन क्षमता को बढ़ाना हो तो हम लेंसों का संयोजन कर देते हैं, मतलब दो तीन लेंस को मिला देते हैं और लेंसों को मिलाकर उनकी आवर्धन क्षमता में वृद्धि करना, उनकी तीव्रता में वृद्धि करना, ये कहलाता है लेंसों का संयोजन। अब जब लेंस को हम लोग संयोजित करते हैं तो ऐसा भी कर सकते हैं, समान लेंस को एक साथ संयोजित करें या फिर विपरीत लेंस को एक साथ संयोजित करें। जैसे कि दो उत्तल लेंस को संयोजित कर सकते हैं या एक उत्तल या एक अवतल लेंस को भी संयोजित किया जाता है। यदि इसको हम लोग चित्र अनुसार समझने की कोशिश करें, मान लीजिए दो उत्तल लेंस है L1 और L2, इसको हमने संयोजित कर दिया। अब ये L1 की फोकस दूरी F1 है और L2 की फोकस दूरी F2 है। अब इन दोनों लेंसों से होकर यदि किसी वस्तु की प्रकाश इसके अंदर से गुजरेगी तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, किस प्रकार बनेगा, इसको हम समझते हैं। माना कि इसके मुख्य अक्ष पर हमने एक बिंदु वस्तु लिया है O, और इस बिंदु वस्तु से एक प्रकाश किरण इस लेंस L1 पर आपतित हो रही है। अगर सिर्फ ये L1 lens रहता तो ये प्रकाश किरण मुड़ जाती और इसका प्रतिबिंब कहीं बनता इस मुख्य अक्ष पर I1 पर।
लेकिन अभी यहाँ पर ये एक ही लेंस तो नहीं है, एक दूसरा लेंस L2 भी मौजूद है। तो अब यहाँ पर पुनः प्रकाश का अपवर्तन होगा और ये प्रकाश अभी मुड़ते हुए इस मुख्य अक्ष पर आई बिंदु पर कट करेगा। तो फाइनली इस ओ वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा? आई बिंदु पर बनेगा। लेकिन यदि इस पिक्चर को हम ध्यान से देखें, इस चित्र को, तो यहाँ पर अगर ओ वस्तु हमने लिया है तो पहले लेंस के द्वारा उसका प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है? I one पर। मतलब दूसरे लेंस L2 के लिए अब ये I one जो है वो वस्तु की तरह कार्य कर रहा है, जिसका प्रतिबिंब अब कहाँ पर मिलेगा? फाइनली I पर। तो हम इन दोनों लेंसों को अलग-अलग करके सॉल्व करेंगे और उसके बाद इन दोनों को मिला देंगे, क्योंकि हमको इनका संयुक्त या इनका संयोजन हमको निकालना है, इनकी संयुक्त फोकस दूरी हमको ज्ञात करनी है। अब यहाँ पर हम देखें तो वस्तु की दूरी को हम किससे दर्शाते हैं? यू से। तो हमने वस्तु की दूरी को यू से दर्शाया। जो प्रतिबिंब I one बन रहा है इसकी दूरी को हम we one से दर्शाते हैं, और जो प्रतिबिंब फाइनली I बन रहा है उसकी दूरी को हम वी से दर्शाते हैं, क्योंकि प्रतिबिंब की दूरी को वी से दर्शाया जाता है। अब लेंस के सूत्र के अनुसार one upon V minus one upon U equal to होता है वन अपॉन एफ। जब हम पहले लेंस के लिए बात करें तो वस्तु है O जो u दूरी पर है, जिसका प्रतिबिंब बन रहा है I one पर जो we one दूरी पर है। तो ये सूत्र किस रूप में लिखा जाएगा? वन अपॉन प्रतिबिंब की दूरी यानी कि V one minus one upon वस्तु की दूरी यानी कि u बराबर वन अपॉन एफ वन, क्योंकि पहले लेंस की फोकस दूरी हमने एफ वन ली थी। जब हम L2 के लिए ज्ञात करें तो यहाँ पर अब जो I one है यानी कि प्रतिबिंब पहले वाले लेंस का बन रहा था वो दूसरे वाले लेंस के लिए वस्तु की तरह कार्य करेगा। तो ये फॉर्मूला किस प्रकार लिखा जाएगा? वन अपॉन प्रतिबिंब की दूरी, और फाइनली प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है? वी पर, तो वी लिखेंगे, minus one upon V one बराबर वन अपॉन एफ टू। ये हो जाएगा समीकरण दो। अब जो पहले वाले लेंस के लिए समीकरण मिला और दूसरे वाले लेंस के लिए समीकरण मिला, इन दोनों को हम जोड़ देंगे। जोड़ने पर दायां पक्ष दाएं से जुड़ेगा, बायां बाएं से जुड़ेगा। तो यहाँ मिलेगा one upon V one minus one upon U plus one upon V minus one upon V one equal to one upon F one plus one upon F two.
यहाँ से one upon V one, one upon V one cancel हो जाएगा क्योंकि एक बार प्लस में एक बार माइनस में, तो हमको क्या मिलेगा यहाँ पर वन अपॉन we धनात्मक है तो उसको पहले लिख लेती हूँ, one upon V minus one upon U equal to one upon F one plus one upon F two. और ये जो one upon V minus one upon U है ये क्या है, ये फाइनली प्रतिबिंब की दूरी है और यू वस्तु की दूरी। और यदि इस, अ, लेंस का संयुक्त फोकस दूरी हम एफ मान के चलते हैं तो लेंस के सूत्र के अनुसार one upon V minus one upon U किसके बराबर होना चाहिए, वन अपॉन एफ के। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं one upon F equal to one upon F one plus one upon F two. ये है किसी भी लेंस के संयोजन से प्राप्त फोकस दूरी का सूत्र। और इस सूत्र से हमको क्या पता चल रहा है, किसी भी लेंस के संयोजन के बाद जो फोकस दूरी का व्युत्क्रम हमको मिलेगा वो प्रत्येक लेंस की फोकस दूरी के व्युत्क्रम के योगफल के बराबर होगा। और यदि हम इसी संयोजन को एक उत्तल लेंस और एक अवतल लेंस के लिए निकालें तो इन संयुक्त लेंस की फोकस दूरी का फॉर्मूला यही आएगा, यानी कि one upon F equal to one upon F one plus one upon F two. अब इसके अनुसार अलग-अलग स्थितियां हो सकती हैं। जब दोनों ही लेंस उत्तल थे तो उत्तल लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है, इसका मतलब जो संयुक्त लेंस बनेगा उसकी भी फोकस दूरी धनात्मक होगी, यानी कि जो संयुक्त लेंस बनेगा दो उत्तल लेंस के संयोजन से वो भी एक उत्तल लेंस की तरह ही कार्य करेगा। लेकिन जब एक लेंस उत्तल हो और एक लेंस अवतल हो, उस कंडीशन में अलग-अलग स्थितियां उत्पन्न होती है, क्योंकि हम देख रहे हैं formula one upon F equal to one upon F one plus one upon F two. माना कि पहला लेंस उत्तल है, उत्तल लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है तो हम प्लस एफ वन लिखेंगे। दूसरा लेंस अवतल है, अवतल लेंस की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है तो हम इसे माइनस एफ टू लिखेंगे। तो ये सूत्र किस प्रकार बन जाएगा, one upon F equal to one upon F one minus one upon F two. अब इसी फॉर्मूले के आधार पर तीन अलग-अलग स्थितियां हो सकती है। जब दोनों ही लेंसों की फोकस दूरी समान हुई, मतलब एफ वन बराबर एफ टू हुआ, इस कंडीशन में यदि अब हम मान रखें तो one upon F equal to हो जाएगा जीरो, यानी कि फोकस दूरी एफ बराबर हो जाएगी वन अपॉन जीरो और वन अपॉन जीरो मतलब हो जाएगा इन्फिनिटी। तो ये फोकस दूरी अनंत हो गई।
फोकस दूरी अनंत होने का मतलब क्या होता है? हालांकि यहाँ पर दो लेंस रखे हुए हैं, एक उत्तल और अवतल, लेकिन फिर भी जब दोनों का संयोजन हो रहा है तो ये दोनों ही लेंस अपने अपने व्यवहार को छोड़ दे रहे हैं और ये इस प्रकार कार्य कर रहे हैं जैसे कि समान कांच का कोई टुकड़ा रखा हो जिसकी प्लेटें समांतर हो, यानी कि उसकी फोकस दूरी अनंत हो। तो ये दोनों लेंस मिलकर भी साधारण सामान्य कांच के टुकड़े की तरह कार्य करने लगते हैं। लेकिन यदि एफ टू का मान एफ वन से कम हो, यानी कि अवतल लेंस जो हमने लिया है उसकी फोकस दूरी कम है और उत्तल लेंस की फोकस दूरी अधिक है, उस कंडीशन में या मान रखने पर जो संयुक्त फोकस दूरी मिल रही है वो ऋणात्मक मिलेगी। संयुक्त फोकस दूरी ऋणात्मक है, इसका मतलब जो दोनों लेंसों के संयोजन के प्राप्त स-, जो लेंस हमको मिल रहा है वो किसकी तरह कार्य करेगा? वो एक अवतल लेंस की तरह कार्य करेगा। लेकिन यदि उल्टा हो, हम एफ टू का मान एफ वन से अधिक ले रहे हैं, यानी कि अवतल लेंस की फोकस दूरी अधिक है और उत्तल लेंस की फोकस दूरी कम, उस कंडीशन में एफ का मान, अ, धनात्मक आएगा। धनात्मक मान है, इसका मतलब ये संयुक्त जो लेंस है वो किसकी तरह कार्य करेगा? उत्तल लेंस की तरह। इसका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है। हमारे पास दो लेंस हैं, अगर दोनों की फोकस दूरी बराबर हो गई उत्तल और अवतल की, तो वो सामान्य कांच का एक टुकड़ा है जिसकी फोकस दूरी अनंत हो जा रही है। लेकिन इनमें से एक की फोकस दूरी अधिक है और एक की फोकस दूरी कम, वो किसकी तरह कार्य करता है? कम फोकस दूरी वाले लेंस की तरह। यदि उत्तल की फोकस दूरी कम हुई तो वो उत्तल की तरह कार्य करता है, यदि अवतल की फोकस तर-, दूरी कम हुई तो वो अवतल की तरह कार्य करेगा। और इस संयुक्त लेंस की क्षमता पे क्या फर्क पड़ता है, यदि हम देखें तो, अ, माना कि हमने दो लेंस लिया है जिसकी फोकस दूरी एफ वन और एफ टू थी, तो उसकी क्षमता भी हम पी वन और पी टू ले लेते हैं। तो फॉर्मूला हमारे पास है one upon F equal to one upon F one plus one upon F two. One upon F यदि संयुक्त फोकस दूरी है तो वन अपॉन एफ को हम लोग उसकी क्षमता लिख देंगे, यानी कि पी लिख देंगे, और वन अपॉन एफ बराबर हो जाएगा पी वन और वन अपॉन एफ टू बराबर हो जाएगा पी टू। मतलब जो संयुक्त लेंस की क्षमता होगी वो सभी लेंसों की क्षमता का योगफल होगा। तो इस प्रकार हम, अ, लेंसों के संयोजन से उनकी फोकस दूरी और उसकी क्षमता को भी ज्ञात कर सकते हैं। और इसी आधार पर बोर्ड एग्जाम में भी कई तथ्यात्मक प्रश्न पूछे जाते हैं, अ, जिनका संबंध उनकी क्षमता से या फिर उनकी फोकस दूरी से रहता है।
और हम इन सूत्रों के आधार पर इनसे जुड़े आंकिक प्रश्नों को भी हल कर सकते हैं। यदि आपको दो लेंस दे दिए गए हैं, एक उत्तल लेंस और एक अवतल लेंस, और बोला जा रहा है कि इन लेंसों को पहचानिए, इनमें से कौन सा उत्तल है और कौन सा अवतल, तो आप उसकी पहचान किस प्रकार करेंगे? सिंपल, पहले तो उसे छूकर हम पहचानेंगे। जैसा कि मैंने शुरुआत में ही बताया था कि जिस लेंस को छूने से बीच में मोटा लगता है और किनारों पर पतला लगता है, तो वो कौन सा लेंस होता है? वो उत्तल लेंस होता है। और दूसरे प्रकार का लेंस जिसको बीच में छूने पर पतला लगता है और किनारों पर मोटा लगता है, वो कौन सा लेंस होता है? वो अवतल होता है। तो छूकर हम दोनों लेंसों की पहचान आसानी से कर सकते हैं। पर यदि हमको उस लेंस को छूने से मना किया जाए और उसको पहचानने के लिए बोला जाए, तब हम उन लेंस को किस प्रकार पहचानेंगे? हम जानते हैं कि दोनों ही लेंस में प्रतिबिंब की प्रकृति अलग-अलग प्रकार की होती है। तो उस प्रतिबिंब की प्रकृति का इस्तेमाल यहाँ करके हम दोनों लेंसों को पहचान कर सकते हैं। दोनों लेंसों को अपने कॉपी के पन्नों के ऊपर रखिए। हम जानते हैं कि कॉपी के पन्नों में रखने से, चूँकि ये लेंस पारदर्शी माध्यम है, तो इस अक्षरों से आने वाली जो प्रकाश किरणें वो हमारी आंखों तक पहुंचेगी, उनका प्रतिबिंब हमको दिखाई देगा। यदि हम दोनों ही लेंसों को अपने कॉपी के पन्नों के ऊपर रखे हैं और दोनों में प्रतिबिंब सीधा बन रहा है, एक में प्रतिबिंब का आकार इस अक्षर के आकार से बड़ा है और दूसरे में प्रतिबिंब का आकार अक्षर के आकार से छोटा है, तो जिसमें आकार बड़े होंगे वो कौन सा लेंस होगा? वो होगा उत्तल लेंस। क्योंकि जब हम उत्तल लेंस में प्रतिबिंब का निर्माण पढ़ रहे थे, तो जब उत्तल लेंस में आभासी प्रतिबिंब यानी कि सीधा प्रतिबिंब बनता है तो वस्तु के आकार से वो बड़ा होता है, इसलिए जिसमें सीधा और बड़ा दिखे वो उत्तल लेंस, और जिसमें उल्टा और जिसमें सीधा और वस्तु से छोटा दिखे यानी अक्षर छोटे-छोटे नजर आए तो वो हो जाएगा अवतल लेंस। और इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए यदि हम दोनों लेंसों को दूर ले जाते हैं तो हम जानते हैं कि उत्तल लेंस में जब वस्तु लेंस से दूरी पर हो तो वहाँ पर वास्तविक प्रतिबिंब बनता है और ये प्रतिबिंब उल्टा हो जाता है। तो जब हम दोनों लेंस को ले जा रहे हों और एक लेंस से बनने वाला प्रतिबिंब उल्टा हो जा रहा है तो वो लेंस होगा उत्तल लेंस, और जिस लेंस से प्रतिबिंब आखिरी तक कितने भी दूर ले जाएं और सीधा ही प्रतिबिंब बनेगा तो वो लेंस होगा अवतल लेंस।
तो इस प्रकार प्रतिबिंब का आकार देखकर, उसकी प्रकृति देखकर हम दोनों लेंसों के बीच में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। अब इन लेंसों का उपयोग कहाँ-कहाँ किया जाता है? तो इनसे बनने वाले प्रतिबिंब की प्रकृति के आधार पर ही इनका अलग-अलग जगह उपयोग किया जाता है। आपने बच्चों जासूसी वाली कोई कहानी देखी होगी, उसमें हम देखते हैं जो डिटेक्टिव होता है वो अपने साथ एक कांच का वाला टुकड़ा लेकर आता है। वास्तव में वो कांच का टुकड़ा लेंस होता है और वो देखते हैं हम लोग कभी अपने आंख के पास रखता है, कभी दूर रखता है और इस प्रकार वो वस्तुओं को देखता है। एक्चुअली वो आर, अ, कांच के इस लेंस को अपने आंख से दूर या पास रखे या वस्तु के दूर या पास रख के एक्चुअली उसके आकार को सेट करता है। और ये जो लेंस होता है ये उत्तल लेंस होता है, जिसको हम रीडिंग लेंस के नाम से भी जानते हैं। जब इसको वस्तु के बहुत पास रखा जाएगा तो वस्तु का प्रतिबिंब कैसा बनेगा? उसका प्रतिबिंब बड़ा बनेगा। तो वो चीज़ों को मैग्नीफाई करने के लिए, बड़ा करके देखने के लिए इस प्रकार के रीडिंग लेंस का इस्तेमाल करता है। वैसे ही आप घड़ी साज को देखे होंगे, जो घड़ी रिपेयर करने का काम करते हैं, उनको बहुत छोटे-छोटे पुर्जों को देखना होता है। तो ये छोटे-छोटे पुर्जों को भी जिस लेंस की सहायता से देखते हैं वो लेंस भी उत्तल लेंस होता है, क्योंकि जब इसको उन उर्जों पुर्जों के सामने रखा जाता है तो उसका प्रतिबिंब बड़ा होता है और वो क्लियरली स्पष्ट रूप से उन पुर्जों को देख पाते हैं और उनको रिपेयर कर पाते हैं। इसी प्रकार कई अन्य उपकरण हैं, प्रकाशिक उपकरण जिनमें लेंसों का उपयोग किया जाता है, जैसे कि कैमरा, दूरदर्शी, सूक्ष्मदर्शी, जिसमें अलग-अलग प्रकार के लेंसों का इस्तेमाल किया जाता है। वैसे ही दृष्टि दोष को दूर करने के लिए भी अलग-अलग प्रकार के लेंसों का इस्तेमाल किया जाता है। कभी आपने सुना होगा कि आपके किसी दोस्त को चश्मा लग गया, तो आप उसे मजाक से ही पूछते हैं, अरे यार चश्मा लग गया, तुम्हारे चश्मे का पावर क्या है या तुम्हारे चश्मे का नंबर क्या है। तो आपने सुना होगा कि कभी वो माइनस में बताता है, कभी वो प्लस में बताता है। यानी कि जब माइनस और प्लस दो अलग-अलग, अ, क्वांटिटीज का इस्तेमाल हो रहा है तो वहाँ पर दो अलग-अलग प्रकार के लेंस लगे हैं। जब सामने वाला कहता है कि उसे, अ, माइनस वन पॉइंट फाइव का चश्मा लगा है, तो ये माइनस क्या बताता है? एक्चुअली जो माइनस फोकस दूरी होती है या माइनस क्षमता होती है वो किसकी होती है? वो अवतल लेंस की होती है। यानी कि उस बच्चे को या उस व्यक्ति को कौन सा वाला लेंस लगा है? अवतल लेंस। यदि वो धनात्मक मान बताता है, इसका मतलब उस व्यक्ति को कौन सा वाला लेंस लगा है? उसे उत्तल लेंस लगा है। हम जानते हैं कि ये दोनों ही लेंस अलग-अलग स्थिति में इस्तेमाल किए जाएंगे।
जो दृष्टि दोष होता है वो दो प्रकार से हो सकता है। एक निकट दृष्टि दोष जिसमें कि दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती, और दूसरा होता है दीर्घ दृष्टि दोष जिसमें कि पास की चीजें दिखाई नहीं देती। तो जब निकट दृष्टि दोष होता है जिसमें कि दूर की वस्तु दिखाई नहीं दे रही है, उस कंडीशन में अवतल लेंस का इस्तेमाल किया जाता है। और जब दीर्घ दृष्टि दोष होता है जहां पर पास की वस्तु दिखाई नहीं देती, वहां पर उत्तल लेंस का इस्तेमाल किया जाता है। इस प्रकार अलग-अलग लेंसों का इस्तेमाल अलग-अलग स्थिति में किया जाता है।